जैसे कुत्ते की पूंछ कभी सीधी नहीं हो सकती, ठीक वैसे ही बॉलीवुड में फिल्म बनाने वाले लोगों का दिमाग हमेशा आसमान में रहता है घमंड में, क्योंकि जमीन पे उतर के देखते तो समझ आता कि फिल्म में एक्टर उसको चुना जाता है जिसको एक्टिंग आती है, स्टंट्स और एक्शन करने वाले को हीरो नहीं बोलते। देखो नासा जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन भी एलियंस के बारे में इस बात से ज्यादा जानते हैं कि tiger shroff को एक के बाद एक सुपर फ्लॉप फिल्म देने के बाद भी अगली फिल्म कैसे मिल जाती है। screw dheela ये नया नया ताजा ताजा कारनामा बॉलीवुड की तरफ से झेलने के लिए पब्लिक की तरफ फेंक दिया गया है। तीन मिनट के teaser में अगर आप tiger shroff के चेहरे पे तीन एक्सप्रेशंस भी ढूंढ के निकाल दोगे तो मैं अपना नाम बदल दूंगी। मतलब इतनी सारी फिल्में करने के बाद आज भी ये इंसान हर बार जब स्क्रीन पे आता है तो ऐसा लगता है गलती से पुरानी वाली फिल्म का सीन तो नहीं देख रहे हैं। ना तो कैरेक्टर में चेंजेस, ना तो फिल्म सिलेक्ट करने में चेंजेस, और टाइगर की डिक्शनरी में ए सी टी आई के बाद हमेशा ओ एन आता है, एन जी तो परमानेंट छुट्टी पे है। चलो हम सब koffee with karan पे गेस्ट बन के चलते हैं, वहाँ जौहर साहब से सिर्फ एक सवाल पूछेंगे, बागी, हीरोपंती और screw dheela, इन तीनों फिल्मों में कोई अंतर है? बार बार नए पैकेट में एक्सपायरी डेट वाला माल क्यों बेचने पे तुले हुए हो? देखो दिल पे हाथ रख के सच सच बोलूं, tiger shroff का एक्शन बहुत जबरदस्त है, उनके जैसे स्टंट्स बॉलीवुड फिल्मों में करना बिल्कुल आसान नहीं है, मैं आप तो सपना भी नहीं देख सकते। लेकिन दिक्कत है उनकी स्क्रिप्ट सिलेक्शन, वो फिल्में चुन रहे हैं ऐसी जिसमें कहानी गायब होती है, सिर्फ एक्शन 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 करोगे तो एक्टिंग कब दिखाओगे। टाइगर को जरूरत है वॉर जैसी फिल्म की जिसमें उनका कैरेक्टर फिल्म में अलग स्टैंड आउट कर सके, जिसका फिल्म में कोई मकसद हो, कहानी में उसकी जरूरत हो, ना कि चार पांच फिल्मों में डिफरेंस ढूंढना मुश्किल हो जाए इतनी सिमिलर मूवीज करना सिर्फ अपने घमंड को सेटिस्फाई करने के लिए। इसकी वजह से जो लोग इनको सपोर्ट भी कर रहे हैं वो भी धीरे धीरे खिसक जाएंगे। Public is the king boss, public की नहीं सुनोगे तो पब्लिक थिएटर में आपको नहीं सुनेगी। टाइगर को सीखना चाहिए विद्युत जामवाल से। उनकी लेटेस्ट फिल्म खुदा हाफिज चैप्टर टू में फिल्म का पूरा फर्स्ट हाफ विद्युत ने कोई भी एक्शन सीन नहीं किया, सिर्फ फिल्म की कहानी को अपनी एक्टिंग से कैरी किया। अब टाइगर को भी जरूरत है कुछ नया फ्रेश एकदम हटके एक्सपेरिमेंट करने की। एक्शन मूवीज ही करनी है तो एकदम जॉन विक टाइप वाली करो, तोड़ फोड़ ताबड़तोड़, या फिर सुपर हीरो वाला रास्ता पकड़ो, लेकिन वो फ्लाइंग जट टाइप का ओवर एक्टिंग नहीं चलेगा। ऐसी फिल्में जिसमें मुंह से डायलॉग्स नहीं, हाथ पैर से मूव्स देखने को मिले। वैसे इस screw dheela में आप सोच रहे होंगे इस स्क्रीन के पीछे हसीना कौन है, तो न्यूज ऐसी है कि ये रश्मिका है जो बहुत जल्दी बॉलीवुड में डेब्यू करने वाली हैं। और क्योंकि फिल्म को शशांक खैतान बना रहे हैं जो लव स्टोरीज में महारत हासिल कर चुके हैं, तो टाइगर प्लस रश्मिका का लव ट्रायंगल होगा एक्शन के साथ। हम लोग तो बस उम्मीद ही लगा सकते हैं कि जैसे बागी सीरीज में टाइगर ने श्रद्धा कपूर को गुंडों से बचाया था, कहीं वही सेम टू सेम रश्मिका के साथ कॉपी ना मारा जाए। वैसे आपको अगर मौका मिले तो आपके पास ऐसा क्या सजेशन है जो आप tiger shroff को देना चाहोगे जिससे उनका करियर रातों रात चमक जाए? मेरे हिसाब से उनको मल्टी स्टारर movie ज्यादा करनी चाहिए वॉर की तरह, जिसमें उनके साथ दूसरा एक्टर भी रहे जो एक्टिंग वाला पार्ट संभाले और टाइगर एक्शन को बैलेंस कर दें। फटाफट नीचे कमेंट्स में अपने विचार लिखिए, screw dheela का स्क्रू टाइट कैसे किया जाए, क्या एडवाइस देना चाहोगे टाइगर भैया को उनका करियर बचाने के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.